Good morning student. Today we will start new exercise, exercise 12.2। कल हमने टाइप्स ऑफ एंगल पढ़े थे, आज हम 12.2 लगाने जा रहे हैं। Draw line segment of given length. आपको कितनी मतलब, अ, लाइन सेगमेंट बनानी है जो आपको नंबर गिवन है उसके अनुसार, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे दिया है ए का 4.6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपको मैं ये स्केल दिखा रही हूँ। स्केल का जो आपको बनाने का जो तरीका है वो मैं बताना चाहती हूँ। जैसे कि ये स्केल है, रूलर है, ठीक है। अब आपको कितना बनाना है यहाँ पे, 4.6 सेंटीमीटर, ए नंबर सवाल है ये। अब आपको क्या करना है रूलर की मदद से, आप सबसे पहले यहाँ पे एक पॉइंट रखिए, ठीक है। अब 4 के बाद देखिए ये तो 5 हो गया बीच वाला, अब एक पॉइंट और ले लीजिए, ये आपका 6, ठीक है। आपने पॉइंट ले लिया। इसके बाद इस लाइन को आपको क्या करना है, मिला देना है। देखिए हमने इसको मिला के इसमें ए बी पॉइंट दे दिया, उसको 4.6 सेंटीमीटर लिख दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, बी है आपका 7 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर बी है आपका 7 सेंटीमीटर। बेटे देखिए मैं मोबाइल भी ली हूँ, आपको बनाना भी सिखा रही हूँ। यदि कोई आपको समझ में ना आए तो एक बार अपने मम्मी डैडी जरूर पूछिएगा। तो देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले ये शुरुआत में जो स्केल का पॉइंट उसमें रखते हैं, और फिर यहाँ आप देखिए 7 सेंटीमीटर आपको स्केल में समझ में आ रहा होगा ये, ठीक है। हमने पॉइंट रख लिया। अब दोनों पॉइंटों को आपस में मिला दीजिए। देखिए ये हो गया आपका 7 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर ली। अब जो आपका सी नंबर है, जो सी नंबर है वो आपका दिया है 8.6 सेंटीमीटर। अब 8.6 उसी तरह करना है आपको, कुछ नहीं करना है। देखिएगा हम यहाँ पे स्टार्टिंग में पॉइंट लेते हैं और 8.6 ये, ठीक है, और इन पॉइंटों को आपस में मिला देंगे।
ठीक है, ये आपको समझ में आया ना? जैसे आपको question number one line segment दिया था 4.6 centimetre, 7 centimetre, 8.6 centimetre, 6.5.4 centimetre, तो इनका हमने लाइन सेगमेंट बनाया और उसको कैपिटल लेटर से डिनोट किया, कैपिटल लेटर से मार्क किया। ठीक है, तो लाइन सेगमेंट के जो यदि हम आ, पूछा जाए कि लाइन सेगमेंट क्या है, तो इसके टू एंड पॉइंट होते हैं। इसको हम क्या कर सकते हैं, आप इसको नाप सकते हैं, इसकी लेंथ निश्चित होती है, फिक्स्ड लेंथ होती है। अब देखिए हम क्वेश्चन नंबर टू पढ़ने जा रहे हैं, classify the following angles as acute, right and obtuse angle. हमको यहाँ पे बताना है कि कौन सा आपका एक्यूट एंगल है, कौन सा राइट एंगल है, कौन सा ऑब्ट्यूस एंगल है। तो जो क्या होता है कि 40 डिग्री है, देखिए अभी 40 डिग्री है, मतलब ये 90 डिग्री से क्या है, लेस है, तो ये कौन सा एंगल होगा, एक्यूट एंगल होगा। कल मैंने पढ़ाया भी था। अब देखिए एक्यूरेट 90 डिग्री का है तो ये कौन सा एंगल हो गया आपका, राइट एंगल हो गया। अब ये क्या है, 90 से एबव है पर 180 से कम है, तो ये कौन सा एंगल होगा, ऑब्ट्यूस एंगल होगा। और ये आपका 90 से लेस है तो ये होगा आपका एक्यूट एंगल। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, name the vertex and arms of the each of the angle shown below. आपको फिगर गिवन है, आपको बताना है वर्टेक्स। वर्टेक्स मीन्स होता है कॉर्नर या कोना। ठीक है, जैसे यहाँ पे ई कॉर्नर है, यहाँ पी कॉर्नर है, यहाँ पे क्या है वाई कॉर्नर है। और आर्म्स मीन्स होती हैं उसकी भुजाएँ, मतलब आपको उसके वर्टेक्स और आर्म्स को बताना है। ठीक है, तो देखिए इस फिगर में आपका इसमें वर्टेक्स क्या है, ई है, मैंने लिखा है वर्टेक्स। अब इसके आर्म्स क्या है, आर्म्स इसका डी ई और ई एफ है। इसी तरह इसका वर्टेक्स क्या है, पी है, और इसके आर्म्स क्या है, पी क्यू है और पी एस है। इसी तरह आपके नेक्स्ट फिगर का वर्टेक्स क्या है, वाई, आर्म्स क्या है आपका, एक्स वाई और वाई जेड। इसी तरह आपके नेक्स्ट जो फिगर है उसमें आपका वर्टेक्स क्या है, एम, और आर्म्स है एल एम और एम एन। इसका वर्टेक्स क्या है, क्यू, और इसकी जो आर्म्स है क्यू आर और क्यू पी। इसी तरह इसका वर्टेक्स क्या है, ओ, आर्म्स है ओ एम और ओ पी। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री तक कंप्लीट हुआ। आपको कल एक काम करना है कि आपको एंगल्स जो ये आपके क्वेश्चन नंबर फोर दिया है, classify the angle whose measure are given below. देखिए हमारे पास इतना बड़ा प्रोटेक्टर नहीं है कि हम उसको अब बोर्ड में बता सकें, फिर भी मैं कोशिश करूँगी इस सवाल को समझाने को। आप अपनी कॉपी में प्रोटेक्टर की मदद से इन डिग्री के एंगल्स बना के रखिए। ठीक है, आपको इतना काम करना है। मैंने कल भी ये बोला था कि आप प्रोटेक्टर की हेल्प से एंगल बनाना जरूर सीखिए। Thank you.
हाँ और यदि आपको समझ में आता है तो प्लीज़ लाइक करिए, उसको सब्सक्राइब करिए और उसके बाद आपको जो प्रॉब्लम है उसको कमेंट्स बॉक्स में लिखिए।